नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको SSC 10+2 का पूरा official syllabus topic wise Hindi में बताऊंगा, साथ ही इसके एग्जाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में भी आपको कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा। जैसे 10+2 में सिलेक्ट होने के लिए आपको कितने स्टेज है वो क्वालिफाई करने होते हैं, आपकी फाइनल मेरिट है वो किस प्रकार बनती है, टायर फर्स्ट का एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, टायर सेकंड का एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, ठीक है, आपकी टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट है वो किस किस पोस्ट के लिए होते हैं, इन सभी पे हम कंप्लीट डिटेल से इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इसे आप अंत तक वो जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। इससे पहले वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर आप जरूर कर देना। दोस्तों सबसे पहले इसके एग्जाम पैटर्न की बात करें तो आपका जो सीबीटी जो आपका फर्स्ट होता है, ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है दोस्तों, ये आपका टायर फर्स्ट रहेगा, ठीक है। टायर फर्स्ट है वो आपका सीबीटी रहेगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम रहेगा, ये आपका ऑनलाइन रहेगा, ठीक है। सेकंड आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा, यानी आपका टायर सेकंड है, ये आपका 100 अंकों का होता है और आपके इसमें 60 मिनट का आपको टाइम पीरियड है वो दिया जाएगा। टायर फर्स्ट में भी दोस्तों आपको 60 मिनट का वो टाइम पीरियड दिया जाएगा। टायर फर्स्ट के अंदर आपके 100 क्वेश्चन रहते हैं 200 मार्क्स के लिए। इसके अंदर आपके नेगेटिव मार्किंग भी है, 1/4 है वो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहती है, यानी पॉइंट पचास की आपकी टायर फर्स्ट के अंदर आपके नेगेटिव मार्किंग है, टायर सेकंड के अंदर आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं है। दोस्तों यहाँ पे आपकी एक है वो कुल कट ऑफ वो फाइनल कट ऑफ बनती है, यानी आपको प्रत्येक सब्जेक्ट अलग अलग से क्वालिफाई करने नहीं होते हैं, ठीक है। ये तो दोस्तों इसके एग्जाम पैटर्न की बात होगी। हम टायर फर्स्ट के एग्जाम पैटर्न को और अच्छे से समझ लेते हैं कि टायर फर्स्ट के अंदर आपके 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 200 नंबरों की आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसके अंदर आपको 60 मिनट का टाइम पीरियड है वो दिया जाएगा। इन क्वेश्चनों में से 25 क्वेश्चन है वो तो आपके सामान्य बुद्धि परीक्षण यानी जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से होंगे, 25 क्वेश्चन 50 नंबरों के लिए रीजनिंग से रहेंगे, ठीक है। फिर आपके जनरल इंग्लिश यानी अंग्रेजी भाषा के दोस्तों आपके 25 क्वेश्चन 50 नंबरों के लिए पूछे जाएंगे। फिर आपकी संख्यात्मक योग्यता जिसमें सामान्य अंक गणित कौशल यानी मैथमेटिक्स के आपके 25 क्वेश्चन 50 नंबरों के होंगे। फिर आपका जीके हो गया सामान्य जागरूकता, इससे दोस्तों 25 क्वेश्चन 50 नंबरों के लिए पूछे जाएंगे। इस प्रकार जो आपका टायर फर्स्ट है इसके अंदर आपके 100 क्वेश्चन 200 नंबरों के लिए पूछे जाएंगे और इसके में आपको 60 मिनट का टाइम पीरियड दिया जाएगा। इसके अंदर दोस्तों आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो 1/4 की नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों हम बात करें टायर सेकंड के एग्जाम पैटर्न की, तो टायर सेकंड के अंदर दोस्तों ये आपका 100 नंबर का कुल एग्जाम होता है, ठीक है। आपके इसमें 60 मिनट का आपको टाइम पीरियड दिया जाता है। एक क्वेश्चन तो आपको जो पूछा जाएगा वो आपका पत्र, प्रार्थना पत्र यानी लेटर और एप्लीकेशन से आपका एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि आपका 50 नंबर का रहेगा, ठीक है। इसी प्रकार आपका सेकंड जो एसे राइटिंग का होगा यानी निबंध लेखन का होगा, इससे भी आपके एक क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, ये भी आपका पचास नंबर का रहेगा। इस प्रकार जो आपका टायर सेकंड आना दोस्तों, ये भी आपका सौ नंबर का एग्जाम होता है। इसके अंदर आपको साठ मिनट का टाइम है वो पीरियड दिया जाता है। फाइनल कट ऑफ की बात करें दोस्तों, ये आपके जो फाइनल मेरिट है ना वो टायर फर्स्ट है और टायर सेकंड को मिलाकर बनती है। सिर्फ और सिर्फ टायर फर्स्ट और टायर सेकंड को मिलाकर बनती है। टायर थर्ड है ना दोस्तों, वो सिर्फ और सिर्फ आपका क्वालिफाई नेचर का रहेगा। लेकिन एक बात आपको यहाँ पे ध्यान और रखनी है कि टायर सेकंड के लिए एक मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया है। इसके अंदर मिनिमम क्राइटेरिया है कि आपको कम से कम तैंतीस प्रतिशत अंक लाना जरूरी है, ठीक है। बाकी जो आपके ऊपर जो आपके मार्क्स बनेंगे वो आपको फाइनल सिलेक्शन में मदद करेंगे, लेकिन आपको न्यूनतम हो तैंतीस परसेंट मार्क है वो लाना जरूरी होता है। टायर सेकंड है दोस्तों आपका क्वालिफाई नेचर का रहता है, जिसके अंदर आपके कौशल यानी स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट रहता है। ये तो दोस्तों आपके टेन प्लस टू का एग्जाम पैटर्न हो गया कि टायर फर्स्ट क्या रहेगा, टायर सेकंड क्या रहेगा, टायर थर्ड क्या रहेगा, कट ऑफ है वो किस प्रकार बनेगी, फाइनल सिलेक्शन वाली कट ऑफ है वो कैसे बनेगी, ये मैंने आपको कंप्लीट डिटेल से बता दिया। आगे हम इसके पाठ्यक्रम की बात कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम टायर फर्स्ट के पाठ्यक्रम की बात करें, जिससे आपके सौ क्वेश्चन दो सौ नंबरों के लिए पूछे जाएंगे। तो हम फर्स्ट पार्ट रीजनिंग की बात करें, जिससे आपके पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबरों के लिए पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इसमें जो आपका टॉपिक फर्स्ट है वो है एनालॉजी। इससे दोस्तों आपके तीन या चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी आपके दो भी हो जाते हैं क्वेश्चन, कभी तीन भी हो जाते हैं, कभी आपके चार भी हो जाते हैं। यानी एक जो आपका फर्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा एनालॉजी, फिर आपका वेन डायग्राम, इसमें आपका क्वेश्चन का वेटेज देख सकते हैं, अप्रोक्सीमेट इसमें कितना वेटेज रहता है वो आप साथ साथ में देख सकते हैं। फिर आपका तीसरा टॉपिक है प्रतीक संख्या वर्गीकरण या संख्या जो श्रृंखला होती है, आंकड़े वर्गीकरण हो गया, फोल्डिंग अनफोल्डिंग जो पैटर्न है, कोडिंग डिकोडिंग, समस्या हल, लुप्त संख्या होती है वो आपको ज्ञात करना, non verbal reasoning, verbal reasoning और बाकी इनसे मिला जुला हुआ यानी विविध से भी आपके एक दो क्वेश्चन है वो भी आपके पूछ लिए जाते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों ये आपका रीजनिंग का पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबरों के लिए आपका पूछा जाएगा। अब दोस्तों हम जनरल इंग्लिश की बात कर लेते हैं। तो जनरल इंग्लिश का जो फर्स्ट टॉपिक है वो हो जाएगा आपका सपोर्टिंग एरर, इससे आपके दो से तीन क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। फिर आपका फिल इन द ब्लैंक यानी रिक्त स्थान से भी दो तीन क्वेश्चन होंगे। विलोम शब्द जो एंटोनिम सिनोनिम होते हैं इनसे भी दोस्तों आपके दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वर्तनी शुद्ध यानी स्पेलिंग टेस्ट है, इससे भी आपके दो तीन क्वेश्चन रहेंगे। मुहावरे एंड वाक्यांश ईडियम एंड फ्रेज से भी दो तीन क्वेश्चन रहेंगे। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन यानी वाक्यों के लिए एक शब्द से भी आपके दो तीन क्वेश्चन रहेंगे। सेंटेंस इंप्रूवमेंट से भी आपके दो से तीन क्वेश्चन रहेंगे। एक्टिव पैसिव वॉइस से भी आपके दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन से भी दोस्तों आपके दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक हो गया पैराजम्बल, इससे दोस्तों आपका एक पैराग्राफ दिया जाता है, लगभग आपके चार से पाँच क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। फिर आपका एक क्लोज पैराग्राफ होता है, फिर आपका एक कॉम्प्रिहेंसिव पैराग्राफ होता है। दोस्तों लास्ट का जो वेटेज है इनका पंद्रह नंबर का है, लेकिन आपको इसके लिए जो इंग्लिश की ग्रामर है उनमें आपकी काफ़ी अच्छी है वो पकड़ होनी चाहिए, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका इंग्लिश का syllabus हो गया, इससे भी दोस्तों आपके पच्चीस क्वेश्चन है वो पचास नंबरों के लिए पूछे जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों हम जीके की बात कर लेते हैं, यानी सामान्य जागरूकता की बात करें तो इसमें आपका जो फर्स्ट पार्ट दिया गया है वो है भारत का इतिहास, इससे आपके चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर भारतीय राजनीति से भी दोस्तों तीन से चार क्वेश्चन रहेंगे। भूगोल से दोस्तों दो से तीन क्वेश्चन है।
आर्थिक एवं करंट अफेयर के आपके चार से पाँच या छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जनरल साइंस से भी आपके चार से पाँच क्वेश्चन रहेंगे और जो आपका स्टेटिक्स जीके होता है, इससे दोस्तों आपके चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएँगे। यह आपका जीके का syllabus हो गया, जिससे आपके पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबरों के लिए पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हम मैथ के syllabus की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें अर्थमेटिक में बात करें तो अर्थमेटिक में आपका जो टॉपिक फ़र्स्ट है, वो हो जाएगा संख्या पद्धति, नंबर सिस्टम है। फिर दोस्तों प्रतिशत परसेंटेज का है। दोस्तों प्रतिशत परसेंटेज की क्लास इस चैनल पे भी मैंने भी आपको स्टार्ट करवा रखी है। अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। एक बार आप जरूर विजिट करके वो क्लास है वो जरूर देखना। फिर दोस्तों आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हो जाएगा अनुपात समानुपात, वर्गमूल, औसत, फिर आपका कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट हो गया, प्रॉफिट लॉस हो गया, डिस्काउंट हो गया, पार्टनरशिप हो गया, एलिगेशन हो गया, टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, वर्क एंड टाइम हो गया। ठीक है दोस्तों, इनको साथ साथ में आप हिंदी में पढ़ सकते हैं। ये दोस्तों आपका अर्थमेटिक का पोर्शन रहेगा। फिर हम बीजगणित की बात करें तो इसमें जो मूल बीजगणितीय संक्रिया होती है, घातांक एवं करनी है, रेखीय समीकरणों के ग्राफ, इनसे संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएँगे। नेक्स्ट आपका जो पार्ट है वो ज्योमेट्री का रहता है, जिसमें आपके त्रिभुज और उनके विभिन्न प्रकार की केंद्र, त्रिभुजों के अनुरूपता, समानता, वृत्त और उसकी जीवा, स्पर्श रेखा एवं एक वृत्त की जीवा द्वारा बने त्रिभुज, ठीक है, चतुर्भुज, बहुभुज, वृत्त, समकोण प्रिज्म, समकोणवर्तीय शंकु, समकोणवर्तीय बेलन, गोला, अर्धगोला, आयताकार समांतर पाइप, त्रिकोणीय या वर्ग आधार के साथ समकोण पिरामिड से संबंधित दोस्तों आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर हम बात कर लेते हैं त्रिकोणमिति, जिसमें आपके ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है, त्रिकोणमिति अनुपात साइन टू थीटा, ठीक है, plus cos two theta equal one जैसे मानक सर्वसमिकाएं भी आपसे पूछी जाती है। फिर आपके पूरक कोण, ऊंचाई एवं दूरी से संबंधित क्वेश्चन होंगे। फिर आपका सांख्यिकी चार्ट में बात करें तो हिस्टोग्राम, बहुभुज, bar diagram and pie chart से संबंधित आपके दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये दोस्तों आपके कंप्लीट मैथमेटिक्स का syllabus हो गया, जिससे आपके 25 क्वेश्चन है वो 50 नंबरों के लिए पूछे जाते हैं। सेकंड हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपका जो कौशल टेस्ट होता है, टाइपिंग परीक्षण होता है उसके बारे में। दोस्तों टायर सेकंड मैंने आपको बता दिया, इसमें आपको एप्लीकेशन और एस वो लिखाई जाती है, इनसे एक ही क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। एक क्वेश्चन का आपका वेटेज पचास नंबर का रहता है, यानी टायर सेकंड आपका ये सौ नंबर का रहेगा। अब दोस्तों हम टायर थर्ड की बात कर लेते हैं। टायर थर्ड है दोस्तों ये आपका क्वालिफाइड नेचर का होता है। इसमें आपका एक तो स्किल टेस्ट होता है, ठीक है, जो कि आपके डीओ की पोस्ट के लिए आपका तो स्किल टेस्ट रहेगा, बाकी दोस्तों और पोस्ट के लिए आपका यह टाइपिंग टेस्ट रहता है, ठीक है। दोस्तों टायर सेकंड थर्ड है आपका क्वालिफाइड नेचर का होता है। हम बात करें डाटा एंट्री ऑपरेटर पद के लिए स्किल टेस्ट की, तो यह दोस्तों क्वालिफाई है। कंप्यूटर अभ्यर्थी को कंप्यूटर पर प्रति घंटा आठ हज़ार कुंजी डिप्रेशन के लिए डाटा एंट्री स्पीड है वो प्राप्त करनी चाहिए। परीक्षा पंद्रह मिनट की होगी। अर्हता प्राप्त करने के लिए उम्मीदवारों के पास न्यूनतम गति है वो दो हज़ार से बाईस सौ स्ट्रोक है वो की डिप्रेशन की होनी चाहिए। फिर डाटा एंट्री ऑपरेटर पद की बात करें तो यह भी दोस्तों इनके लिए भी स्किल टेस्ट है, वो आपका क्वालिफाई नेचर का रहेगा। अभ्यर्थी को कंप्यूटर पर प्रति घंटा पंद्रह हज़ार जो आपकी की डिप्रेशन है वो आपकी होनी चाहिए, ठीक है। पंद्रह मिनट के अंदर आपको न्यूनतम है दोस्तों सैंतीस सौ लेकर चार हज़ार की डिप्रेशन आपको करनी आवश्यक रहेगी। फिर आपका टाइपिंग टेस्ट पैटर्न की बात करें जो कि आपका लोअर डिवीज़न क्लर्क यानी एलडीसी, जूनियर सचिवालय सहायक है, डाक सहायक यानी पोस्टल असिस्टेंट, ठीक है, आपका सॉर्टिंग असिस्टेंट है, यानी ऐसे पदों के लिए बात करें तो आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो केवल हिंदी या इंग्लिश में आयोजित की जाती है। जो आपने एग्जाम फॉर्म फिल करते हुए यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश का जो आपने चूज किया था ऑप्शन है, वहाँ पे दोस्तों आपने अगर हिंदी चूज किया तो आपकी हिंदी में रहेगी, अगर आपने इंग्लिश चूज किया तो इंग्लिश में आपकी ये टाइपिंग टेस्ट रहेगी। अब बात कर लेते हैं कि आपकी 35 मिनट है वो प्रति सेकंड, 35 शब्द है वो प्रति मिनट के अकॉर्डिंग आपकी टाइपिंग स्पीड है वो रहनी चाहिए इंग्लिश के अंदर, ठीक है। हिंदी माध्यम में बात करें तो आपकी 30 शब्द है वो प्रति मिनट के हिसाब से आपकी डिप्रेशन होनी चाहिए। उम्मीद रहेगी कि आज जो मेरे द्वारा बताई गई जानकारी वो आपके लिए हेल्प रही होगी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक और शेयर है जरूर करना है। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।